हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर अड़तीस करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और सब विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट बाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वर्कशीट।
वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, ईश्वर से अनुराग। देखो क्या कहा गया आज की वर्कशीट में। बेटा पिछली वर्कशीट में कार्यपत्रक में हमने कुछ संतों जैसे कि तुलसीदास, सूरदास, रविदास, दादू दयाल और मीराबाई के बारे में जाना था। आइए आज हम शंकर देव और कबीर के बारे में जानें। तो बेटा पिछली वर्कशीट में हमने कुछ संतों के बारे में अच्छे से समझा था, आज हम शंकर देव और कबीर के बारे में जानेंगे। देखो क्या कहा गया है, ये पिक्चर दी गई है, ये पिक्चर है शंकर देव की, ठीक है। देखो स्थान और समय, असम इनका स्थान है, पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास। इनका जन्म कब हुआ था? पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास। इनका जो काल था, मतलब जब इन्होंने अपने उपदेश वगैरह दिए थे वो कब थे? पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास। उन्होंने विष्णु की भक्ति पर बल दिया। इन्होंने किसकी भक्ति पर बल दिया? विष्णु की भक्ति पर बल दिया। उन्होंने असमिया भाषा में कविताएं तथा नाटक लिखे। इन्होंने असमिया, क्योंकि असम के थे ना, तो असम की ही लैंग्वेज में, असमिया लैंग्वेज में इन्होंने क्या लिखे? कविता लिखी और नाटक लिखे। इन्होंने ही नामघर, कविता पाठ और प्रार्थना गृह स्थापित करने की पद्धति चलाई जो आज चल रही है। देखो इन्होंने क्या किया था कि नामघर की पद्धति चलाई। इन्होंने कौन सी पद्धति चलाई? नामघर की पद्धति चलाई, जिसमें कविता पाठ और प्रार्थना गृह, जैसे कि प्रार्थना गृह होती है ना, प्रार्थना करना या कविता का जो पाठ होता है उसको स्थापित करने की पद्धति चलाई थी, जिसे क्या कहा गया था? नामघर कहा गया था, जो आज भी चल रही है। शंकर देव की भक्ति का सार एक शरण नाम अर्थ, एक सर्वोच्च सत्ता के प्रति समर्पण से जाना जाता है। तो शंकर देव की भक्ति का जो सार था, वो जिस तरह की भक्ति किया करते थे उनका था कि एक शरण नाम अर्थ, मतलब अपनी सारी की सारी जो ए, मतलब हम कहेंगे कि अपनी अपनी तरफ से पूरा समर्पण दे दो भगवान को, जिसको भी आप मान रहे हो, सर्वोच्च जिसको भी आप मान रहे हो उसको अपना पूरा, अपनी तरफ से पूरा उनको समर्पित हो जाओ उसके लिए ना। शंकर देव की शिक्षाएं भगवत गीता और भागवत पुराण पर आधारित है। तो इनकी शिक्षाएं कहाँ पर है? भगवत गीता पर, जो गीता है और जो भगवत पुराण है उसमें इनके उनके जो उपदेश हैं या उस पर आधारित है इनकी उपदेश ना। उन्होंने ज्ञान के प्रचार के लिए सत्र और मठों की स्थापना को प्रोत्साहित किया। उन्होंने अपने ज्ञान के प्रसार के लिए सत्र और मठों की स्थापना को, मतलब कि मठों मतलब कि जैसे वो ग्रुप में बैठ के लोगों को उपदेश देते ना, तो उस तरह उस तरह की स्थापना को इन्होंने क्या दिया? जोर दिया। उनकी प्रमुख रचना कीर्तन घोष थी। उनकी प्रमुख रचना कौन सी थी? कीर्तन घोष। बेटा ये याद करने वाली चीजें हैं। देखो हर प्रमुख रचना कौन सी थी? कीर्तन घोष थी। किस तरह के ज्ञान के प्रसार को? सत्र और मठों वाला।
उनके जो ज्ञान था वो शिक्षा किस पर आधारित थी? भगवत गीता व पुराण पर आधारित थी। भक्ति का सार क्या था? एक शरण नाम अर्थ, ठीक है। उन्होंने कौन सी पद्धति चलाई? नामघर पद्धति चलाई। देखो ये सब क्वेश्चन ऐसे बन जाते हैं। और किस भाषा में दिया? असमिया भाषा में लिखा। किस की भक्ति पर बल दिया? विष्णु की भक्ति पर बल दिया। देखो इसी तरह से सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो सबका सब आपको याद करना होगा। अब हम देखते हैं कबीर। कबीर का स्थान और समय। बनारस इनका स्थान है पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के आसपास, ठीक है। इनका समय कब है? पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के आसपास। उनकी साखियों और पदों का विशाल संग्रह है जिसमें उनके विचारों की जानकारी मिलती है। उन्होंने अपना देखो विचार जो थे वो किस में दिए थे? साखियों और पदों में दिए थे। साखी अपनी जो भाषा मतलब जो उन्होंने विचार अपने व्यक्त किए थे ना, वो साखियों और पदों में दिए थे। जब आप आगे की क्लासेस में देखें तो कबीर के दोहे या साखियाँ और पद आप पढ़ेंगे। कबीर के कुछ भजन तथा साखियां गुरु ग्रंथ साहब, पंचवाणी, बीजक में संग्रहित और सुरक्षित है। तो कबीर की कुछ भजन और जो साखियां हैं वो गुरु ग्रंथ साहब में, पंचवाणी में और बीजक में क्या है, संग्रहित की गई है, स्टोर करके रखी गई है, उसको रखा गया है संभाल कर, वो इतनी अच्छी थी। उनके काव्य की भाषा बोलचाल हिंदी ही थी जो आम आदमियों द्वारा आसानी से समझी जा सकती थी। जैसे पहले हमने देखा शंकर देव की कैसी थी, असमिया थी, लेकिन इनकी भाषा जो थी वो हिंदी थी जिसे आम लोग आसानी से समझ सके। उन्हें कभी कभी रहस्यमयी भाषा का भी प्रयोग किया जिसे समझना कठिन होता था। मतलब वो एक बात के अंदर दूसरी बात बोल देते, रहस्यमयी भाषा ना, मतलब बोलते बोलते कुछ ऐसा बोल जाना कि जिसे समझना थोड़ा सा मुश्किल होता था। कबीर के उपदेश प्रमुख धार्मिक परंपराओं की पूर्ण व प्रचंड अस्वीकृति पर आधारित थे। तो जो कबीर ने उपदेश दिए थे उन वो क्या, तो वो धार्मिक परंपराओं को नहीं मानते थे, किसी की भी इन भगवान की पूजा करो या इस तरह से पूजा करो, यज्ञ करो, वो इन सब चीज़ों को नहीं मानते थे। और जितना भी उनको प्रचंड लगता था कि ये ये झूठी बातें हैं, वो इसको स्वीकार्य नहीं था, वो नहीं मानते थे। उनके उपदेशों में विभिन्न धर्मों की आडंबरपूर्ण पूजा के सभी रूपों का मजाक उड़ाया गया था। वो मतलब पूजा करते भाई बाहर से आप दिन में तो मतलब वैसे तो भगवान का नाम जपते रहते हो, लेकिन मन, मन ही मन आपके क्या है, खोट भरी हुई है या आप दूसरों के लिए बुरा सोच रहे हैं, तो ये भगवान का भजन नहीं है। मतलब इस तरह के उनके बहुत सारे उपदेश थे, ठीक है, जिसमें वो साखियाँ गाते थे या पद गाते थे। ये बहुत अच्छे अच्छे पद थे कबीर दास जी के ना, बहुत अच्छे बोला करते थे वो, ठीक है। कबीर निरंकार परमेश्वर में विश्वास रखते थे। वो किस में विश्वास रखते थे कि उन्होंने भगवान का कोई रूप नहीं माना। उन्होंने कहा भाई सच्चे मन से आप अगर पूजा करो, सच्चे मन से आपके लिए हर एक क्या पत्थर भी आपके लिए भगवान है, वो ये कहा करते थे। उन्होंने यह उपदेश दिया कि भक्ति के माध्यम से ही मोक्ष यानी मुक्ति की प्राप्ति हो सकती है। हिंदू तथा मुसलमान दोनों ही उनके अनुयायी थे। तो वो हिंदू और मुसलमान दोनों ही उनके अनुयायी थे। और वो ये क्या कहते थे भाई भक्ति के द्वारा आपको क्या मिल सकता है, भगवान मिल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप एक भगवान की पूजा करो, आप सच्चे मन से दूसरों की मदद करो, दूसरों की हेल्प करो, तो वही क्या है, भगवान है, और उस वहीं से आपको क्या मिल जाएगी, मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। आगे देखते हैं क्या है।
भक्ति संतों का एक महत्वपूर्ण योगदान संगीत के विकास में था। बंगाल के जयदेव में, अब देखो क्या कहा है, भक्ति संतों का एक महत्वपूर्ण योगदान संगीत के विकास में भी था। बंगाल के जयदेव ने संस्कृत में गीत गोविंद की रचना की। किसने की? जयदेव ने। बंगाल के जयदेव ने संस्कृत में गीत गोविंद की रचना की, जिससे हर एक गीत विशेष राग ताल में रचित था। संगीत पर इन संतों का एक महत्वपूर्ण प्रभाव भजन, कीर्तन आदि का प्रयोग था। मतलब देखो उन्होंने अपने उपदेश दिए, साथ साथ में संगीत को भी प्रचलित किया। क्यों? अब भजन गा रहे हैं तो संगीत भी तो प्रचलित हो रहा है ना। इन गीतों में जो मनोभावनात्मक अनुभव बल पर बल देते हैं, जनमानस को ज़्यादा आकर्षित करता है। अब जो लय जिसकी सुरताल अच्छे होंगे या जो भावना के साथ में जुड़ा होगा जो स्वर और जो संगीत है ना, वो और भी ज़्यादा लोगों को आकर्षित लगता है। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। तो देखो क्वेश्चन नंबर वन क्या है, शंकर देव ने कौन सी पद्धति चलाई? तो शंकर देव ने कौन सी पद्धति चलाई थी? देखो यहाँ पे लिखा है शंकर देव ने, उन्होंने यहाँ पे शंकर देव लिख दिया जाएगा। शंकर देव ने नाम घर स्थापित करने की पद्धति चलाई जो आज भी चल रही है। देखो ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर, ठीक है। उन्होंने की जगह आप लिख देंगे शंकर देव। शंकर देव ने राम नाम घर, शंकर देव ने नाम घर स्थापित करने की पद्धति चलाई जो आज भी चल रही है। प्रश्न नंबर टू देखिए क्या है, कबीर द्वारा अभिव्यक्त प्रमुख विचार क्या थे, उन्होंने इन विचारों को कैसे अभिव्यक्त किया? तो देखो कैसे आ जाएगा यहाँ से, उनके विचार कैसे थे, उनके विचार यहाँ से कबीर के उपदेश, यहाँ से आंसर नंबर तीन आ जाएगा, sorry answer number two, Kabir के उपदेश प्रमुख धार्मिक परंपराओं की पूर्ण व प्रचंड अस्वीकार, अगले से लिख दीजिए, यहाँ से लिख दीजिए, एक सेकेंड, आंसर नंबर टू यहाँ से हो जाएगा। उनके उपदेशों में विभिन्न धर्मों, आडंबरों की पूजा के सभी रूपों का मजाक उड़ाया गया था। कबीर निरंकार परमेश्वर में विश्वास रखते थे। उन्होंने उपदेश दिया कि भक्ति के माध्यम से ही मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है, ठीक है। तो ये उनके उपदेश थे। ये हो जाएंगे तीनों पॉइंट आपको, ये दोनों तीनों पॉइंट आपको यहाँ पर लिखने हैं, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट, ये तीनों पॉइंट आपको लिखने हैं। इसका सेकंड पार्ट है, दो क्वेश्चन में दो पार्ट दिए गए हैं। देखो दूसरा पार्ट क्या है कि उन्होंने इन विचारों को कैसे अभिव्यक्त किया। तो कबीर ने अपने विचारों को साखियों और पदों के रूप में, साखियों और पदों के रूप में व्यक्त किया। कैसे कहा था, वो साखियां और पद गाते थे, तो किस तरह से व्यक्त किया उन्होंने इन विचारों को कैसे की जगह लिख दीजिएगा, साखियों और पदों से अभिव्यक्त किया, पदों में अभिव्यक्त किया, ठीक है। तो लिख देंगे, पहले आप पहले वाला आंसर लिखेंगे जो यहाँ पे बताया गया है, ये वाला लिखेंगे। उसके बाद आप लिखेंगे उन्होंने इन विचारों को साखियों और पदों में अभिव्यक्त किया, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन देखिए, गीत गोविंद की रचना किसने की? तो ये देखो बंगाल के जयदेव ने संस्कृत में गीत गोविंद की रचना की, तो ये हो जाएगा आंसर नंबर थ्री, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक एक्टिविटी दी गई है, क्या है एक्टिविटी?
गतिविधि, कबीर के किसी एक दोहे को अपनी कक्षा के व्हाट्सएप ग्रुप में गा कर भेजें। तो कबीर का कोई भी एक दोहा, जैसे कि गुरु गोविंद दोनों खड़े काको लागू पाए, बलिहारी गुरु आप पे गोविंद दियो मिलाए, है ना। इस तरह का कोई भी एक दोहा आप नेट पर सर्च कीजिए, उसको याद कीजिए और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भेजिए। बहुत अच्छे अच्छे दोहे हैं कबीर जी के। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए। और प्लीज़ मेरा एक और चैनल है टुडे मस्ती, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, प्लीज़ बच्चा उसको भी सब्सक्राइब कीजिए। तो आज की वर्कशीट होती है कंप्लीट। Thank you.